ब्रह्मदक्षाश्विदेवेश भरद्वाज पुनर्वसु हुताश वेशचरक प्रभृतिभ्यो नमो नमः। सुश्रुत संहिता सूत्रस्थान प्रथम अध्याय। अथातो वेदोत्पत्तिम अध्याय व्याख्यास्यामः यथा उवाच भगवान धन्वंतरी। अब हम सुश्रुत सुश्रुत संहिता का अध्ययन शुरू करने वाले हैं। तो सुश्रुत संहिता के बारे में मैं थोड़ी थोड़ी जितनी मुझे जानकारी है मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि ये कई अभ्यासकों का ऐसा मत है कि सुश्रुत ये सबसे प्रथम प्रथम संहिता है मतलब चरक से भी थोड़ी पुरानी ऐसी ये संहिता है। और कई लोगों का ऐसा मत है कि जब अष्टांग आयुर्वेद का डेवलपमेंट हुआ मतलब जो ब्रह्मा जी से लेके इंद्र तक जो आया और फिर चरक में संदर्भ है कि रोगोत्पत्ति हो गई कृत युग के अंतिम काल में मतलब सत्य युग के अंतिम काल में रोगों की प्रथम उत्पत्ति हुई। और ये रोग निर्माण होने के कारण तप, उपवास, अध्ययन, स्वस्ति वगैरह इसमें इनको बाधा आने लगी। तो अब ये रोगों का निवारण कैसे करना चाहिए, इसके लिए सब लोग, सब जो उस समय के शास्त्रज्ञ थे, जिसको ऋषि कहते हैं, ऋषि का शब्द का अर्थ शास्त्रज्ञ है, तो सभी शास्त्रज्ञ जब इकट्ठा बैठे तब उन्होंने उनको ध्यान चक्षु से ये पता चला कि ये रोग का शमन का उपाय इंद्र के पास है। फिर चरक में एक जगह पे संदर्भ ऐसा है कि भरद्वाज वहां पे गए और मतलब सूत्र स्थान में, और चिकित्सा स्थान के रसायन अध्याय में ऐसा संदर्भ है कि एक ग्रुप ऑफ ऋषि वहां पे गए इंद्र के पास, मतलब एक समूह वहां पे गया और उस समूह में धन्वंतरी जी का भी नाम है। और फिर इंद्र जी से उन्होंने सीखने के बाद ये सब फिर से वापस आए और उन्होंने इसके ऊपर अध्ययन करके, इसका विस्तार करके फिर इस तंत्र में, मतलब आयुर्वेद शास्त्र में जो जो विधियां है उन सब का निर्माण इन ऋषियों ने किया। अब विधि शब्द का अर्थ मीमांसा का है। विधि का अर्थ है जब कोई कोई भी घटना या कोई भी विषय प्रथमतः एस्टेब्लिश किया जाता है तो उसको विधि कहते हैं, और जब उसको फिर से दोहराया जाता है तो उसको व्याख्यान कहते हैं। ऐसा मीमांसा शास्त्र का संदर्भ है। तो इस तंत्र की सारी विधियां इन्होंने निर्माण की है, इन ऋषियों ने निर्माण की है। अब आ, जब इसके बाद यह अष्टांग संग्रह का सूत्र है कि ये सभी जो ऋषि गए थे इंद्र के पास, इन्होंने शास्त्र का विस्तार किया और अपने अपने तंत्रों की रचना की स्थित्यर्थम आयुर्वेदस्य, मतलब जो आयुर्वेद है उसकी स्थिति के लिए, दीर्घकाल तक इस सृष्टि में रहने के लिए इन्होंने अपने अपने तंत्रों की रचना की। इस समय में धन्वंतरी संप्रदाय की शुरुआत हुई एक जगह पे, दूसरे जगह पे आत्रेय संप्रदाय की शुरुआत हुई, ऐसे अष्टांगों की संप्रदायों की परंपरा शुरू हो गई।
और इसमें दोनों जो ग्रंथ है मतलब अग्निवेश तंत्र और सुश्रुत तंत्र, ये दोनों ही एक समय में थोड़े से आगे पीछे हुए होंगे, पर एक ही समय में निर्माण हुए। और वो समय जितना अभ्यासकों का मंतव्य है, वो है महाभारत युद्ध के एक साधारण एक सौ वर्ष पूर्व ऐसा ये काल इनका बताया जाता है। मैम एम आई ऑडिबल ना?
Very much.
हाँ। तो महाभारत युद्ध के पूर्व इनका काल बताया जाता है क्योंकि अपने जो द्रोणाचार्य हैं, जो पांडव कौरवों के गुरु है, उनके गुरु अपने अग्निवेश ऋषि थे, ऐसा संदर्भ महाभारत में है। और युद्ध के समय ये सारे लोग वहाँ पे वैद्य के उनके वैद्य के नाते वहाँ पे वो, वहाँ पे उपस्थित थे युद्ध के समय में, ऐसे भी संदर्भ है। तो अराउंड महाभारत के साधारण एक सौ वर्ष पूर्व ऐसे सुश्रुत और अग्निवेश तंत्र का रचना हुई होगी, ऐसा समझ में आता है। और भाषा शास्त्र के जो मतलब भाषा तज्ञ जो लोग हैं, उनके भी जो अभ्यास आयुर्वेद के संहिता के ऊपर हुए हैं, उनके भी अनुसार सुश्रुत की जो भाषा है, वो थोड़ी सी प्राचीन है। मतलब चरक के ऊपर संस्करण बहुत बड़ी मात्रा में हुआ है। सुश्रुत के जो प्रतिसंस्करण न किए हुए, जैसे प्रथम अध्याय है, अभी हम पढ़ेंगे, उसकी जो रचना शैली है वो बहुत प्राचीन है। तो ये सुश्रुत का काल वहाँ पे है। अब सुश्रुत का जो उपदेष्टा है वो धन्वंतरी है, तंत्रकर्ता सुश्रुत है, प्रतिसंस्कर्ता नागार्जुन है और संपूर्णकर्ता वात्स्य है। इस प्रकार से अभी के सुश्रुत की हमारे पास उपलब्ध है। नागार्जुन ने उत्तर तंत्र की रचना की है, ऐसा माना जाता है। ये नागार्जुन हमारे रसशास्त्र के जो नागार्जुन वैद्य है इनसे अलग है ये ऋषि, ये दोनों एक नहीं है। ऐसे आयुर्वेद के इतिहास में सात नागार्जुनों का इतिहास मिलता है, सात प्रकार के। तो ये सुश्रुत की थोड़ी सी ऐतिहासिक और इसकी रचना है। अब इसकी जो शैली है, उस शैली सुश्रुत की जो है वो उसको चंपू ग्रंथ कहते हैं। चंपू ग्रंथ का अर्थ है जिसमें गद्य भी है और पद्य भी है, दोनों प्रकार की रचना है। आ, सिर्फ पद्यमय रचना या अष्टांग हृदय की है, बाकी अष्टांग संग्रह, चरक, सुश्रुत, काश्यप ये सभी गद्य पद्यात्मक है, इनको चंपू ग्रंथ कहते हैं। अब गद्य के भी कई प्रकार हैं, गद्य के चार प्रकार होते हैं। ये सभी प्रकार सुश्रुत में भी हमें अध्ययन के लिए मिलते हैं, सुश्रुत में भी वो उनके संदर्भ प्राप्त होते हैं। अब हम शुरू करते हैं। अथातः वेदोत्पत्तिम अध्यायम व्याख्यास्यामः। अब ये जो दो पहले गद्य सूत्र है, इसका भी कुछ महत्व है। अथ अधिक अतः, अथ ये मंगलवाचक शब्द है। संहिता जो रचना होती है तो संहिता के रचना में कभी भी मंगलवाचक सूत्र नहीं रहते हैं। आ, मतलब ये रचना की पद्धति है। चरक में मंगलवाचक सूत्र नहीं है, काश्यप में नहीं है, भैल में नहीं है, पर वाग्भट में मंगलवाचक सूत्र है, जैसे रागादि रोगान सततानुशतकान अशेष काय प्रसृतान शेषान औत्सुक्य मोहा रतिदान जघान यो पूर्व वैद्याय नमोस्तु तस्मै। ये सूत्र जो है ये मंगलवाचक सूत्र है, किसी को नमस्कार किया है। पर संहिता की ये संग्रह ग्रंथ है इसलिए वो है, पर जो संहिता होती है इसमें मंगलवाचक सूत्र नहीं होते। आपको वेदों की भी संहिता है, वेदों में भी किसी को वंदन करके कुछ कहा नहीं है, डायरेक्ट विषय को शुरू किया है। तो अथ ये एक मंगलवाचक पद है, इसका उपयोग किया है। और अतः का अर्थ है इसके बाद। अब दूसरा जो अध्याय होगा उसको हम कह सकते हैं कि वेदोत्पत्ति अध्याय के बाद इसकी रचना की। पर प्रथम अध्याय में ही अतः क्यों आया? क्योंकि पहले सुश्रुत आदि ने धन्वंतरी से ज्ञान प्राप्त किया, फिर वो उसका अनु अनुष्ठान किया, व्यवहार में उपयोग किया और फिर संहिता की रचना करने लगे। इसलिए अतः मतलब इतना सारा प्रोसेस होने के बाद अब ये संहिता की रचना करके प्रथम अध्याय लिख रहे हैं, इसलिए अतः शब्द वहां पे है। वेदोत्पत्ति ये शब्द है और वेदोत्पत्ति इसमें आयुर्वेद उत्पत्ति, ये आयु शब्द लुप्त है, लोप है। अब कई अध्याय के नामकरण जो होते हैं, जैसे अष्टांग हृदय में आयुष्कामीय अध्याय है, चरक में भी दीर्घंजीवितीय अध्याय है, रोग अभिषेक जीतीय, तस्याशीतीय, ऐसे ईय प्रत्यय लगते हैं। तो नामकरण की भी पद्धति उनकी है और संस्कृत में इसको छ प्रत्यय कहते हैं या ईय प्रत्यय कहते हैं। जैसे जब किसी अध्याय में सिर्फ विषय का वर्णन होता है, किसी विषय का वर्णन है, तो उसको ईय प्रत्यय लगता है। जैसे दीर्घंजीवितीय, सॉरी, कि, किसी विषय का हेतु का वर्णन है, किसी विषय के हेतु का वर्णन है, तब इसको ईय प्रत्यय लगता है। जैसे दीर्घंजीवितीय, तो उसमें दीर्घ जीवन की इच्छा करने वाले के हेतु बताए हैं। या आयुष कामीय, जिसको आयु की कामना है तो उसके लिए क्या क्या करना चाहिए उसके हेतु बताए हैं। पर जहां पे सिर्फ विषय वर्णन होता है वहां पे ईय प्रत्यय नहीं लगता है। जैसे स्रोतो विमानम अध्यायम, वहां पे स्रोतो विमानीय ऐसा नहीं हुआ है, क्योंकि स्रोतो विमान ये विषय है। रस विमान अध्याय, रस विमानीय नहीं हुआ है क्योंकि रस विमानीय विषय है। ऐसे आ, कई प्रकार के दिनचर्या अध्याय, दिनचर्यीय ऐसा नहीं होता क्योंकि दिनचर्या ये विषय है। अब यहाँ पे वेदोत्पत्ति को भी ईय प्रत्यय नहीं है, इसलिए यहाँ पे विषय का वर्णन है। और वो विषय कौन से है, तो वो आखिरी सूत्र में दिए हैं उन्होंने कि बीज चतुष्टय का वर्णन इसमें किया है। वो हम अध्याय जब पूरा होगा तब देखेंगे आगे जाके। अब अध्यायम व्याख्यास्यामः, अब व्याख्यास्यामः कहा है? तो यहाँ पे ख्या धातु है और बहुवचन किया है, श्यामी श्यावः श्यामः, मतलब अकेले सुश्रुत नहीं कह रहे। तो जो ग्रुप होगा उनका रिसर्च का या फिर जो उनके समूह शिष्य समुदाय होंगे उनसे ये सभी लोग इकट्ठा करके फिर सुश्रुत के नाम से वो ग्रंथ प्रसिद्ध हो रहा है, क्योंकि he was the main researcher, इसलिए बहुवचन है तो अकेले नहीं कह रहे। अब ये व्याख्यास्यामः कह रहे, तो व्याख्यान का अर्थ कहना है, तो व्याख्यास्यामः है तो हमारी भूमिका ये शृणुयामी होनी चाहिए। अगर ये कहते कि मैं वेदोत्पत्ति अध्याय लिखिष्यामा, मैं लिख रहा हूं, तब हम कह सकते थे कि मैं पठिष्यामि, मैं पढ़ूंगा। पर हमारी ये व्याख्यास्यामा कह रहे तो हम, हम हमारी जिम्मेदारी है कि हमें ये श्रुत होना चाहिए, मतलब ये सुनना चाहिए, वो क्या कह रहे हैं ये सुनना चाहिए। अब आगे कहते हैं यथा उवाच भगवान धन्वंतरी, किसी के मन से नहीं लिख रहे हैं तो ये इसको आगम प्रमाण कहते हैं कि आगम प्रमाण से इन, इन तक जो आया है, क्योंकि शास्त्र में प्रमाणों के साथ ही सब सिद्ध किया जाना चाहिए, बिना प्रमाण के सिद्ध करके कुछ भी नहीं लिखते हैं। इसलिए आगम प्रमाण पहले ही बता देते हैं कि ये आगम प्रमाण से जब तक हमारे पास में जो आया है इसके ऊपर प्रत्यक्ष और अनुमान का उपयोग करके हम ये ग्रंथ की रचना कर रहे हैं। इतना सारा अर्थ सिर्फ ये दो सूत्र में है। अब हम आगे शुरू करते हैं। अथ खलु भगवंतम अमरवर ऋषिगण परिवृत्तम आश्रमस्थम काशीराजम दिवोदासम धन्वंतरिम औपनेधव वैतरण औरभ्र पौष्कलावत करवीर्य गोपुर रक्षित सुश्रुत प्रभुयाः ऊचुः। अब ये आयुर्वेद धन्वंतरी का हो गया अवतार, अब ये दिवोदास धन्वंतरी है। तो ये यहाँ पे थोड़ा बोलना चाहिए कि धन्वंतरी ये प्रथम अवतार है जो समुद्र मंथन में उत्पन्न हो गए। उसके बाद में उनकी ही पीढ़ी में तीसरी जो पीढ़ी थी, मतलब उनका जो पोता था उसका नाम था धन्व, यही दूसरी दूसरा अवतार था, मतलब खुद धन्वंतरी का ही द्वितीय अवतार था धन्व। और फिर आठवीं पीढ़ी में, धन्वंतरी के आठवीं पीढ़ी में काशीराज दिवोदास हुए, ये धन्वंतरी के तीसरे अवतार हुए। ऐसे तीन अवतार धन्वंतरी के हुए। ये काशीराज है, काशी के राजा थे ये। आज भी धन्वंतरी जी का स्थान काशी में है, उनका किला भी है वहां पे। नदी क्रॉस करनी पड़ती है बनारस से जाके, काशी से जाके, और रामनगर नाम का एरिया है, वहां पे किला है, उस किले के अंदर धन्वंतरी जी का मंदिर भी है। तो काशी में जब कभी भी जाते हैं लोग तो वहां पे जरूर वैद्य ने तो जरूर जाके आना चाहिए। तो और उनकी जो समाधि है, काशीराज दिवोदास की जो समाधि है, वो गुजरात में गिरनार में, गिरनार के नजदीक गिर जंगल में चोरवाड़ नाम के गांव के नजदीक जो एक धणेज नाम का गांव है, वहां पे इनकी समाधि है। तो उसकी स्टोरी भी बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं कभी बाद में वो जरूर आपको बताऊंगा। तो अब इसका अर्थ बताता हूं कि अथ खलु ये होने के बाद, मतलब ब्रह्मा जी से लेके इंद्र के आगे जब ये आयुर्वेद आया, इसके बाद धन्वंतरी जी ने काशीराज दिवोदास तक ये परंपरा आई। इसके बाद भगवंतम जो भगवान है, अब भगवान की व्याख्या गंगाधर जी ने की है कि जो अलौकिक शक्तियों से या अमानुषीय विद्याओं से युक्त है उसको भगवान कहते हैं। तो ऐसे जो भगवान थे इनको जो अमरवर देवताओं में श्रेष्ठ ऐसे ऋषिगण परिवृत्तम, सभी शास्त्रज्ञों से ऋषिगणों से जो उनके पास में सभी लोग हैं, आजू बाजू में लोग बैठे हैं, आश्रमस्थम मतलब वानप्रस्थाश्रम में है अभी, इनका ब्रह्मचर्याश्रम खत्म हुआ, विद्या ग्रहण की, गृहस्थाश्रम खत्म हुआ, अनुष्ठान भी हुआ, अब ये वानप्रस्थाश्रम में आए हैं। ऐसे काशीराज दिवोदास जिनको धन्वंतरी भी कहते हैं, ऐसा धन्वंतरी को औपनेधव वैतरण औरभ्र पौष्कलावत करवीर्य गोपुर रक्षित और सुश्रुत ऐसे जो उनके शिष्य थे, इन्होंने उनको कहा, उचुहु मतलब कहा। वो कहते हैं, मैडम आगे जाए ना, फास्ट तो नहीं हो रहा है ना?
यस, नहीं।
हाँ। सूत्र नंबर चार, वो कहते हैं भगवन शारीर मानस आगंतुभिः व्याधिभिः विविध वेदना अभिघात उपद्रुतान सनाथान अपि अनाथवत विचेष्टमानान विक्रोशताः च मानवान अभिसमीक्ष मनसी नः पीड़ा भवति। अब वो कहते हैं कि हे भगवान, हमें ऐसा दिखाई दे रहा है कि शारीर मानस आगंतु इन व्याधियों के कारण विविध प्रकार की वेदनाओं से और अभिघात से जो उपद्रुत है, मतलब व्याप्त है या ग्रस्त है, ऐसे जो रुग्ण है या मनुष्य है, मानवान, आगे शब्द है मानवान, ऐसे जो मनुष्य दिखाई देते हैं जो सनाथान अपि अनाथवत विचेष्टमानान, जिसको सनाथ है मतलब उसको मित्र, आप्त, इष्ट सभी है, फिर भी वो अनाथवत ऐसा दिखाई देता है क्योंकि वो उसको वेदना होती है, उपद्रुत, वो अभिघात से उपद्रुत है, वेदना से उपद्रुत है। और विचेष्टमानान मतलब वो विकृत, मतलब जो प्राकृत अवस्था नहीं है, ऐसे विकृत चेष्टाएं कर रहा है। विक्रोशताः, अब विक्रोश का अर्थ एक तो रोना है या फिर टीका में विक्रोश का अर्थ दिया है विक्रोशताः विशेषात आर्तस्वर ही रुदताः, ये कहते हैं डल्लन कहते हैं कि आर्तस्वर से जो रुदन कर रहा है, ऐसे जो मानव है, इनको अभिसमीक्ष, इनको देखकर नहा मनसी पीड़ा भवती। नहा का अर्थ है अस्माकम मतलब हमें। ये सभी शिष्यगण बता रहे हैं धन्वंतरी को। नहा मतलब हमें। अब ये अस्मत् सर्वनाम का षष्ठी विभक्ति का बहुवचन है। मम में आवयोहो नौ अस्माकम नहा षष्ठी। तो ये नहा, ये षष्ठी का बहुवचन मतलब हमको हमको हमारी मन, हमारे मन में पीड़ा उत्पन्न हो रही है। ऐसे मनुष्य जो शारीर आगंतु मानस व्याधियों से, विविध वेदना से, आभिघात से उपद्रुत है, जो सनाथ होके भी अनाथवत दिख रहे हैं विकृत चेष्टाएँ कर रहे हैं आर्त स्वर से रोदन कर रहे हैं, ऐसे मानवों को देख के हमारी मन में पीड़ा निर्माण हो रही है। अब आगे कहते हैं, तेषाम सुखैषिणा रोग उपशमार्थम आत्मनश्च प्राणयात्रार्थम प्रजाहित हेतोः आयुर्वेदम श्रोतुमिच्छाम इह उपदिश्यमानम। अब वो कहते हैं तेषाम मतलब ऐसे जो व्याधियों से ग्रस्त मनुष्य है, उनको सुखैषिणाम, इनको सुख प्राप्त हो, सुख मतलब आरोग्य प्राप्त हो, ऐसी ऐषणा से मतलब हमारी ऐसी इच्छा है ऐषणा मतलब इच्छा कि इन सभी मानवों को सुख प्राप्त हो। ऐसे लो, ऐसे ऐषणा से रोग उपशमार्थम, उनको जो रोग उत्पन्न हुए हैं, उनके उपशमन के लिए आत्मनश्च प्राण यात्रार्थम उनकी जो प्राण यात्रा है कंटिन्यूटी ऑफ़ लाइफ है, वो चलने के लिए प्रजाहितम, इन सभी प्रजा के हित हित के लिए आयुर्वेद का, हम हम आयुर्वेद का उपदेश सुनना चाहते हैं। आयुर्वेदम श्रोतुम इच्छा में हम सुनना चाहते हैं। इच्छा महा, बहुवचन है। यह उपदिश्यमानम, ऐसा उन्होंने धन्वंतरी जी को कहा। अत्र आयत्तम ऐहिकम आमुष्मिकम च श्रेयः। क्यों ये करना है? क्योंकि ऐहिक मतलब इस देह में मिलने वाले और आमुष्मिक मतलब देह त्याग के बाद जो आगे की गति है वहाँ पे मतलब इस लोक में और परलोक में जो श्रेय है ये इसी के ऊपर डिपेंड है। अत्र आयत्तम, आयत्तम मतलब डिपेंड है। तद भगवंतम उपपन्नः स्मः शिष्यत्वेन इति। ये श्रेय प्राप्त, ये हमें भी श्रेय प्राप्त होगा और इन लोगों का रोग भी उपशमन होगा। इसलिए हे भगवान, हमें आप शिष्य स्वीकार करिए, ऐसा इन सभी लोगों ने, इन सभी औपनेधव आदि लोगों ने कहा। अब सूत्र पाँच, तान उवाच भगवान, उनको धन्वंतरी भगवान ने कहा, स्वागतम वहा, आप सभी का स्वागत है।
सर्व एव अमीमांस्या अध्याप्याश्च भवन्तो वत्सः। आप सभी लोग अमीमांस्य है मतलब आपके मन में किसी प्रकार का संशय नहीं है। आपके मन में किसी भी प्रकार का द्विधा मनस्थिति नहीं है। आप एक ध्येय से आए हैं कि आपको ये प्रजाहित के लिए करना है। और अध्याप्याश्च, इसलिए आप आप सभी शिष्य गुण से युक्त है, इसलिए आपको पढ़ाना ये योग्य है। आप अध्याप्य मतलब अध्यापन करने के लिए योग्य है। ऐसे वत्स भवंतः, ऐसे शिष्य मैं आपको स्वीकार कर रहा हूं, ऐसे धन्वंतरी औपनेधवादी लोगों को कह रहे हैं। फिर आगे सूत्र छह, इह खलु आयुर्वेदम नाम उपांगम अथर्ववेदस्य अनुत्पाद्येव प्रजाः श्लोक शतसहस्त्रम अध्याय सहस्त्रम च कृतवान स्वयंभूः। स्वयंभू का अर्थ ब्रह्मा, जो स्वयं उत्पन्न है उसको जो ब्रह्मा है वो यह मतलब इस शास्त्र, ये जो शास्त्र है आयुर्वेदम, ये अथर्ववेद का उपांग है। मतलब इसको वेदांग, वेदों के सारे नियम लागू होते हैं, क्योंकि वेदांग है तो वेदों को जितने सारे नियम है वो सभी नियम आयुर्वेद को भी उपवेद को भी आते हैं। तो ऐसा कहते हैं कि आ, आ, पहले षडंगों का अध्ययन करना चाहिए। षड वेदांग जो है, शिक्षा, कल्प, सूत्र, छंद, ज्योतिष और व्याकरण, इनका अध्ययन करने के बाद ही वेदों का अध्ययन करना चाहिए, या वेद का अध्ययन करते करते इन छह वेदांगों का अध्ययन करना चाहिए। तो आयुर्वेद के अध्ययन के लिए भी इन छह वेदांगों के अध्ययन की बहुत आवश्यकता है, ऐसा नियम प्रस्तावित होता है कि अथर्ववेद का उपांग है और अनुत्पाद्येव प्रजा, जो प्रजा के उत्पत्ति से प्रथम उत्पन्न हुआ है। कैसा है वो? श्लोक शतसहस्त्रम, एक लाख श्लोक है। शतसहस्त्र मतलब एक लाख, एक लक्ष श्लोक उसमें है। और अध्याय सहस्त्रम, एक हजार अध्याय ऐसे आयुर्वेद में है। ये कृतवान स्वयंभू मतलब ब्रह्मा ने ये निर्माण किया ऐसा। ततः अल्पायुष्त्वम अल्पमेधस्त्वम च आलोक्य नराणाम भूयो अष्टधा प्रणीतवान। फिर आगे मनुष्यों की अल्प आयु देख के और अल्प मेधा को देख के, आलोक्य मतलब उसका विचार करके, उन्होंने इस आयुर्वेद को जो श्लोक शत सहस्त्र और अध्याय सहस्त्र से युक्त था उसको आठ प्रकार अंगों में उसको विभाजन कर दिया। भूयो अष्टधा प्रणीतवान, अष्टांग में निर्माण किया। तो वो कौन से कौन से है? तद यथा शल्यम, शालाक्यम, काय चिकित्सा, भूत विद्या, कौमारभृत्यम, अगत तंत्रम, रसायन तंत्रम, वाजीकरण तंत्रम इति। ये उसके आठ अध्याय। अब इसमें शल्य तंत्र का अधिकरण रहने से उसका प्रथम क्रम यहाँ पे आया है। आप का चरक में देखोगे तो चरक में काय चिकित्सा का प्रथम वर्णन होगा।
अब अथ अस्य प्रत्यंग लक्षण समास, अब इसके प्रत्यंग के लक्षण समास, समासतः मतलब थोड़, थोड़े से मतलब शॉर्टली संक्षेप में बता रहे हैं। तत्र शल्यम नाम विविध तृण काष्ठ पाषाण पांशु लोष्ट सॉरी लोह लोष्ट अस्थि बाल नख पूय आस्राव दुष्ट व्रण अंतर्गर्भ शल्य उद्धरणार्थम। मतलब जो विविध तृण काष्ठ पाषाण पांशु पांशु मतलब सिकता मतलब जो वाड़ू जिसको रेती कहते हैं, लोह मतलब धातु, सभी प्रकार के धातु, लोष्ट मतलब मिट्टी, मिट्टी का बड़ा जो होता है, जो खेती में ऐसे बड़े बड़े उसको कहते हैं, मिट्टी का बड़ा बड़ा आकार में उसको लोष्ट कहते हैं। अस्थि बाल नख पूय आस्राव दुष्ट व्रण और अंत, ये सभी व्रण में अंतर्गत है। और अंतर्गर्भ शल्य इसके उद्धारण करने के लिए यंत्र शस्त्र क्षार अग्नि प्रणिधान, यंत्र शस्त्र क्षार और अग्नि इसका उपयोग करने के लिए और व्रण विनिश्चयार्थम और व्रण का विनिश्चय करने के लिए जो शास्त्र है उसको शल्य तंत्र ऐसा कहा जाता है। आगे शालाक्यम नाम ऊर्ध्वजत्रुगतानाम श्रवण नयन वदन घ्राणादि संश्रितानाम व्याधीनाम उपशमनार्थम। जो शलाका से किया जाता है कर्म उसको शालाक्य कहते हैं। ऐसा और एक उसकी उत्पत्ति है कि शालाक, इसकी यहाँ पे जो व्याख्या है वो है ऊर्ध्वजत्रुगत, ऐसे कर्ण नयन मतलब नेत्र वदन घ्राण आदि ऊर्ध्वजत्रुगत जो अवयव है वहां पे जो व्याधि उत्पन्न होते हैं उनके उपशमनार्थ शालाक्य तंत्र की निर्मित हुई। काय चिकित्सा नाम सर्वांग संश्रितानाम व्याधीनाम ज्वर रक्त पित्त शोष उन्माद अपस्मार कुष्ठ मेह अतिसारादीनाम उपशमनार्थम। संपूर्ण शरीर में जो व्याधि उत्पन्न होते हैं ज्वरादि, उनके उपशमन के लिए काय चिकित्सा नाम का अंग निर्माण हुआ। भूत विद्या नाम देव असुर गंधर्व यक्ष रक्ष पितृ पिशाच नाग ग्रहादि उपसृष्ट चेतसाम शांति कर्म बलि हर हरणादि ग्रह उपशमनार्थम। तो ये जो देवासुर आदि जो है इनसे जो जिसका मन उपसृष्ट है, चेतसाम उपसृष्टम, उसके शमन के लिए और शांति कर्म बलि हरणादि ग्रहों के चिकित्सा जो है उसके लिए भूत विद्या नाम का अंग निर्माण हुआ। अब भूत का अर्थ देवासुर जो है वो ये सूक्ष्म जंतुओं का नाम है। भूत मतलब जो अस्तित्व में है, जो सूक्ष्मता में सृष्टि में उपस्थित है, तो सारे बैक्टीरिया, वायरसेस, फंगल आदि जो कोई या किसी भी सूक्ष्म जो इन्फेक्शियस मैटर है, इन्फेक्शियस एजेंट्स है, उनको भूत कहते हैं और इनकी चिकित्सा इसमें है। तो ग्रह विद्या भी, ग्रह का अर्थ ही आकाशस्थ ग्रह नहीं है, तो ग्रह मतलब जकड़ना या पकड़ना या ग्रस्त करना, उसको ग्रह कहते हैं। तो जो इन सूक्ष्म जंतु मानव के शरीर में प्रवेश करके शरीर को जकड़ देते हैं उसको ग्रह विद्या कहते हैं। मतलब इट्स ये अंग जो है it's allopathy, मतलब आज जिसको एलोपैथी कहते हैं कि आ, इन्फेक्शियस डिसीज का वर्णन है। क्योंकि एलोपैथी में ये बताया कि जो कुछ होता है वो किसी एजेंट मतलब वायरल या बैक्टीरियल कोई एजेंट से होता है, बाकी के तो उनकी निज व्याधि की कल्पना उनके यहाँ पे नहीं है। तो हम हमेशा कहते हैं कि allopathy is a one of the eight branch of Ayurveda. तो ये थोड़ा सा आ, क्या कहते हैं कड़वा वाक्य है, पर कभी ना कभी ये जरूर सत्यता में आएगा। अगला जो अंग है वो है कौमार भृत्यम नाम कुमार भरण धात्री क्षीर दोष संशोधनार्थम दुष्टस्तन्य ग्रह समुत्थानाम व्याधीनाम उपशमनार्थम। इसमें भी दो भाग है कि एक तो जो बालक है कुमार, मतलब 16 साल तक जो है उसके भरण के लिए, धात्री के क्षीर के क्षीर में जो दोष उत्पन्न होंगे उनके शोधन के लिए, और दुष्टस्तन्य और ग्रह समुत्थ जो बालकों में इन्फेक्शन होते हैं, ऐसे जो बालग्रह है, ऐसे जो व्याधि है, इनके उपशमन के लिए ये अलग अंग निर्माण किया, उसका नाम है कौमार भृत्य। अगला अंग है अगतंत्रम नाम सर्प कीट लूता मूषकादि दष्ट विष व्यंजनार्थम विविध विष संयोग उपशमनार्थम। तो सभी जो सर्प कीटादि जो दष्ट करने वाले हैं या विषयुक्त है, इनके विष के व्यंजन के लिए, व्यंजन मतलब उनके वर्णन के लिए और विविध प्रकार के विषों के संयोग और उसकी चिकित्सा के लिए अगत तंत्र नाम का अंग डेवलप किया। अगला है रसायन तंत्रम नाम वयस्थापनम आयुर्मेधा बलकरम रोग अपहरण समर्थम च। तो रसायन तंत्र में एक तो वयस्थापन करना, शतवर्षम आयु स्थापनम, ऐसा टीकाकार ने कहा है कि 100 वर्ष तक आयु स्थापन करना, आयु मेधा बल प्राप्त कर देना और रोगों का नाश करना, इन सभी को मिलके रसायन कहते हैं। रसायन की एक और बड़ी व्याख्या है कि रस शब्द का अर्थ है यहाँ पे आत्मा, और क्योंकि उपनिषद का वाक्य है रसो वै रसः, मतलब आत्मा का वर्णन वहां पे किया है, और तो रस का अर्थ आत्मा और अयन का अर्थ मार्ग, तो आत्मा का जो मार्ग या उसका जो घर है अभी जहां पे आत्मा अवस्थित है, ऐसा जो शरीर है, इसका दीर्घकाल तक वो टीका मतलब रख, रखना, दीर्घकाल तक युवावस्था में या दीर्घकाल तक मध्यमावस्था में उसको रखना, इसको रसायन विधि ऐसा कहते हैं। तो ये आयुर्वेद का बहुत बड़ा ऐसा अंग था, विशेष अंग है। आगे है वाजीकरणम तंत्रम नाम अल्पदुष्ट क्षीण विशुष्क रेतसाम आप्यायन प्रसाद उपचय जनन निमित्तम प्रहर्ष जननार्थम च। तो वाजीकरण भी एक आयुर्वेद की विशेषता है। अल्प दुष्ट क्षीण विशुष्क ऐसा जो रेतस है, अब रेतस ये दोनों में है, स्त्री में भी है पुरुष में भी है, तो दोनों के जो शुक्र है, जो अल्प दुष्ट क्षीण और विशुष्क है, इसका आप्यायन प्रसादन उपचय और जनन इतने कर्म करने के लिए, और प्रहर्ष जनन मतलब मैथुन इच्छा उत्पन्न करने के लिए वाजीकरण तंत्र का निर्मित की गई।
अब अगला सूत्र नौवा, एवं अयम आयुर्वेदो अष्टांग उपदिश्यते। इस प्रकार से आयुर्वेद के अष्टांगों का उपदेश किया। अत्र कस्मै किम उच्यताम। अब धन्वंतरी बता रहे हैं कि इन अष्टांगों में से आपको किस अंग का उपदेश करना है। तो त ऊचुहु, मतलब वो सभी जो शिष्यगण थे उन्होंने कहा, अस्माकं सर्वेषाम एव शल्य ज्ञानम मूलम कृत्वा उपदिशतु भगवन। हमको सभी, इन सभी में जो शल्य का, सभी में जो मूल है, ऐसा जो शल्य तंत्र है, उसका ज्ञान हमें उपदेश कीजिए। स उवाच एवं अस्तु इति। फिर धन्वंतरी ने कहा कि जैसा आप कह रहे हो वैसा मैं उपदेश करूंगा। आगे कहते हैं त ऊचुहु, मतलब वो सभी ऋषि शिष्यगण कहने लगे, भूयोपि भगवंतम, उनको उन्होंने फिर भगवान मतलब धन्वंतरी को कहा कि अस्माकम एकमतीनाम मतम अभिसमीक्ष सुश्रुतः भगवंतम प्रक्षति। हम सभी की एक मति है, हम सभी शिष्यगण एक विचारों से एक मति से है, और ऐसा सोच के हम में से सिर्फ सुश्रुत ही आपको प्रश्न पूछेगा, और आप भी अस्मै च उपदिश्यमानम वयम अपि उपधारिष्यामः, आप भी उसको उपदेश कीजिए, हम सभी इस उपदेश का धारण करेंगे। फिर वो कहते हैं स उवाचम एवं अस्तु इति। सो धन्वंतरी कह रहे जैसा आप ठीक समझे। फिर वो सुश्रुत को कहने लगे, क्योंकि अभी वन टू वन डायलॉग होने वाला है उनका। वत्स सुश्रुत यह खलु आयुर्वेद प्रयोजनम। हे सुश्रुत, आयुर्वेद का ये प्रयोजन है, व्याधि उपसृष्टानाम व्याधि परिमोक्षः, जिसमें व्याधि का निर्मिति हुई है इनको व्याधि का मोक्ष करना, और स्वस्थ रक्षणम, जो स्वस्थ है उसका रक्षण करना, यह आयुर्वेद का प्रयोजन है। अब यहाँ पे जो टीका है डल्लन की, इसमें इन्होंने व्याधि की व्याप्ति वर्णन की है। वो कहते हैं व्याधि शब्द अयम दुष्टेषु वातादिषु, मतलब वातादि दुष्ट होना ये भी व्याधि में आते हैं, मतलब संप्राप्ति हो या न हो, षड क्रियाकाल तक, मतलब जो क्रियाकाल चिकित्सा के लिए है, पर जो निदान में भी कभी कभी लेते हैं, तो सभी मतलब व्याधि के स्थान संश्रय होना, भेद होना, व्यक्ति होना, इतना नहीं हो तो भी चलेगा, सिर्फ दोष दुष्ट हो तो वो भी व्याधि में आता है, उसकी भी चिकित्सा करनी पड़ती है। तत्कार्येषु, और ऐसे दुष्ट दोषों ने ज्वरादिषु क्लेशेषु, जो क्लेश देने वाले ज्वरादि निर्माण किए हैं उनकी, रागादिषु दुखेषु संसार अनुवृत्ति जनकेषु च, और जो दुखदायक संसार की अनुवृत्ति बार बार जन्म लेने के जो कारण है, ऐसे जो रागादि मानस भाव है, राग, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, ईर्ष्या, इनको भी व्याधि कहा है। अब राग का अर्थ प्रीति है यहाँ पे, ऐसे जो है इनका परिमोक्ष करना है, इनकी निवृत्ति करनी है।
अब आगे कहते हैं, आयु अस्मिन विद्यते, अनेन वा आयुर्विन्दति इति आयुर्वेदः। यह आयुर्वेद शब्द की व्युत्पत्ति है कि जिसमें आयु विद्यते मतलब विद्यते का अर्थ है न्यायते, विद धातु है, उसका अर्थ है ज्ञान प्राप्त करना। तो जिसमें आयु का ज्ञान प्राप्त होता है, उसको आयुर कहते हैं। अनेन आयुर्विंदती च, और यहाँ पे विंदती का अर्थ है प्राप्नोति, कि जिसके ज्ञान से आयु प्राप्त भी होती है मतलब आयु का ज्ञान भी होता है और आयु प्राप्त भी होती है, ऐसा जो शास्त्र है उसको आयुर्वेद कहते हैं। तस्य अंगवरम आद्यम प्रत्यक्ष आगम अनुमान उपमानैः अविरुद्धम उच्चमानम उपधारय। मतलब उसमें जो अंगवरम, ऐसा जो शल्यतंत्र है, आद्यम मतलब शुरुआत में निर्माण हुआ, किया गया, क्योंकि इनका कहना है कि शल्यतंत्र की निर्मित सबसे प्रथम हुई। ऐसा जो आद्य है और ऐसे शास्त्र को प्रत्यक्ष आगम अनुमान उपमान ही अविरुद्धम मतलब प्रमाणों को विरुद्ध न होते हुए, प्रमाणों को दूर करके मतलब अप्रमाणतः, ऐसा कुछ मैं बताऊँगा नहीं, जो प्रमाणों के साथ सिद्ध हुआ है, वही मैं आपको बताऊँगा और आप उपधारय, उसका धारण कीजिए, ऐसा धन्वंतरी शिष्यों को कहते हैं। एतदि अंगम प्रथमम, शल्यतंत्र ये प्रथम अंग है, क्योंकि प्राग अभिघात व्रण संरोहाद यज्ञ शिर संधानाश्च। प्रथमतः यज्ञ का शिर का संधान ये सबसे पहला कर्म किया गया और अभिघात व्रण का संरोह किया गया, इसलिए ये प्रथमतः ये उत्पन्न हुआ। श्रूयते ही यथा, ऐसा सुना गया है कि रुद्रेण यज्ञस्य शिरश्छिन्नम इति। रुद्र ने दक्ष के यज्ञ में यज्ञ जो था उसका शिर का छेद किया। इसके बाद फिर ज्वर आदि की निर्मित हो गई। तो ज्वर मतलब दक्ष यज्ञ के विध्वंस में ज्वरादि की निर्मित हुई, ये प्रथम उत्पत्ति चरक में है। पर वो उत्पन्न होने से पहले शिर, यज्ञ जो था उसका शिर का छेद किया शंकर जी, रुद्र ने। ततो देवा अश्विनौ अभिगम्य ऊचुहु। फिर देवगण जो थे वो अश्विनी को नमस्कार करके उनको बोले, भगवंतौ नहा श्रेष्ठतमो युवाम भविष्यतः। हमको ये लगता है कि आप अत्यंत श्रेष्ठतम तरुण ऐसे है, ऐसा लगता है। भवद्भ्याम यज्ञस्य शिरः संधातव्यम इति। आप कृपा करके यज्ञ का जो शिर कटा गया है उसका संधान कृपया करके कीजिए। तौ ऊचुः इतर एवं अस्तु इति। तो उन अश्विनी कुमारों ने उनको कहा कि जैसा आप ठीक समझे मैं करते हम करते हैं। अतः तयोः अर्थे, अब वो कर्म उन्होंने किया, यज्ञ का शिर का संधान किया, इस विषय के लिए देवाः इंद्रम यज्ञ भागेन प्रासादयन। तो इंद्र को जो यज्ञ भाग दिया जाता था उसमें से कुछ भाग अब इन यज्ञ में अश्विनी कुमारों को दिया जाने लगा।
ताभ्याम यज्ञस्य शिरसहितम, और फिर यज्ञ का शिर का संहनन या संधान कर्म अश्विनी कुमारों ने किया। ऐसी प्राचीन कथा सुनी है, ऐसा ये धनवन धन्वंतरी कह रहे हैं। अष्टासु अपि च आयुर्वेद तंत्रेषु एतत् एव अधिकम अभिमतम। आठों ही अंग जो है उसमें सभी अंगों में से एतत् एव ये जो अंग है ये अभिमत है, मतलब प्रसिद्ध है। आ क्यों? क्योंकि आशु क्रिया करणत्वात्, इसमें जो क्रिया की जाती है उसको त्वरित किया करना पड़ता है। आशु कर्म है, तीन महीने के बाद, चार महीने के बाद या कुछ काल के बाद करेंगे ऐसा नहीं है। जो कुछ होता है, विकृति होती है, वहां पे त्वरित उपचार करना पड़ता है। यज्ञ शस्त्र, यंत्र शस्त्र क्षार अग्नि प्रणिधानात, इन सभी जो अन्य किसी तंत्र में उपयोग में नहीं लाते, ऐसे यंत्र शस्त्र क्षार अग्नि इनका प्रदान करना पड़ता है। और सर्वतंत्र सामान्यात, और सभी तंत्रों में ये सामान्य है क्योंकि ये बाकी के तंत्रों में भी इसका कहीं ना कहीं उपयोग करना ही पड़ता है। क्योंकि चरक में एक सूत्र है, ये यहाँ पे हमें लेना पड़ेगा कि आ, आ, निज व्याधि जो होता है वो बाद में आगंतुक को आता है। ये ऐसा सूत्र सूत्र सन के उन्नीस अध्याय में है कि जो निज व्याधि है, दोषों से उत्पन्न हुआ है, वो बाद में आगंतुक को आता है, इसलिए वहां पे भी आपको धन्वंतरी अधिकार के अनुसार चिकित्सा करनी पड़ती है। तो वहां सभी तंत्रों में ये सामान्य है, मतलब कब करना ही पड़ता है। अब आगे कहते हैं तद इदम, मतलब ये जो शास्त्र है ये शाश्वतम पुण्यम स्वर्ग्यम यशस्यम आयुष्यम वृत्तिकरम चैति। अब ये शास्त्र का अध्ययन और व्यवहार करने के फायदे क्या हैं, क्योंकि हमारे आ, सभी प्राचीन काल में ऐसा है कि आप कोई भी अनुष्ठान कीजिए उसका फल भी बताते हैं। मतलब हम आज भी कोई अनुष्ठान करते हैं तो पहले उसका संकल्प छोड़ना पड़ता है कि मैं आज से ये कर्म करने वाला हूँ और इस इस आ, कर इस इस हेतु के लिए मैं ये कर्म करना, क्योंकि निर्हेतुक हम कुछ नहीं करते, तो निर्हेतुक करना भी नहीं चाहिए। तो ये उसका उद्देश्य बता रहे हैं कि आपको क्या क्या प्राप्त होगा। तो एक तो ये शाश्वत है, मतलब ये कभी भी नष्ट नहीं होने वाला। इतने सारे काल में, आज तक इतना सारा काल में आयुर्वेद को कितने भी सारे कष्टदायक पीरियड को फेस करना पड़ा, आज भी कर रहा है, आगे भी होगा, पर ये कभी भी नष्ट नहीं होगा। पुण्यम, पुण्य का अर्थ यहाँ पे पुण्य हेतुत्व है ये। अब पाप पुण्य का वर्णन ग्रंथ में प्रायः ज्यादा मिलता नहीं है, पर ये कर्म की तरफ जाता है, मतलब ये अच्छे कर्म का हेतु है।
स्वर्ग्यम, जो अच्छा लोक है वो प्राप्त होने के लिए भी ये उपयोग में आएगा। यशस्यम, यश प्राप्त करने के लिए। आयुष्यम, जो उसका उपयोग करेगा उसकी भी आयु निरामय होगी उसके लिए। और वृत्तिकरम मतलब उसकी वृत्ति भी, उसका जो दैनंदिन उसका आचरण है उसके लिए जो उसको जो जो वस्तुएं लगती है वो भी इससे प्राप्त होगा। अब यही चरक में एक अलग पद्धति से बताया है। चरक के चिकित्सा स्थान के जो रसायन चिकित्सा अध्याय है उसमें प्रथम अध्याय जो रसायन अध्याय है उसका चतुर्थ पाद और सूत्र नंबर 59, ये बहुत सुंदर सूत्र है चरक में। वो कहते हैं कि कुर्वते येतु वृत्त्यर्थम चिकित्सा पण्य विक्रय, मतलब जो व्यक्ति इस आयुर्वेद का सिर्फ वृत्ति के लिए उपयोग करता है, मतलब वृत्त्यर्थ मतलब व्यवसाय करता है और चिकित्सा का पण्य विक्रय करता है, मतलब व्यवसाय शुरू कर देता है। आ, कई ऐड हम देखते हैं कि आ, अगर आपको ठीक लगा तो ठीक नहीं लगा तो आपकी पैसे वापस दिए जाएंगे, गारंटी के साथ ऐसा करते हैं वगैरह। जो पण्य विक्रय, ये बाजार बाजारू लोग हैं, तो इसका जो बाजार शुरू करते हैं आयुर्वेद का, ते हित उसके वो क्या करते हैं, उसका वो सुंदर उपमा दिए चरक ने। ते हित्वा कांचनम राशिम, वो सोने की जो राशि है उसको छोड़ देते हैं और पांशु राशि उपासते, और धूली के राशि को लेके बैठते हैं। तो यहाँ पे वृत्ति कर बताया है सुश्रुत ने, उसका भी मत यही है कि वृत्ति तो होगी पर सिर्फ वृत्ति के लिए नहीं करना है, ये धर्मार्थ काम चतुर्विध है तो ये धर्म के लिए भी करना है। तो ये बहुत सुंदर वर्णन ग्रंथ का, इसका ये अधिकरण है। और ये मुझे लगता है कि आज के जो फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं इनको जरूर ये बताना चाहिए, पर ये दुर्दैव से कोई कहीं किसी महाविद्यालय में पढ़ाया नहीं जाता, आज आज भी नहीं पढ़ाया जाता। फिर आगे सूत्र 20, ब्रह्मा प्रोवाच ततः प्रजापति ही अधिजगे तस्मात् अश्विनौ अश्विभ्याम इंद्रः इंद्रात् अहम मया तु इह प्र, प्रदेह प्रदेयम अर्थिभ्यः प्रजाहित हेतोः। अब ये कहते हैं कि ब्रह्मा ने प्रजा प्रोवाच मतलब ब्रह्मा स्मृत्वा, ब्रह्मा ने स्मरण किया या निर्माण किया। ततः प्रजापतिम अधिजगे, प्रजापति को ये सिखाया। तस्मात् अश्विनौ, प्रजापति से ये अश्विनी कुमारों तक आया, अश्विनी कुमारों से इंद्र तक आया, इंद्रात अहम, इंद्र से मेरे पास मतलब धन्वंतरी के पास आया। मया तुईह मतलब मैं आपको सिखा रहा हूं, ऐसा सुश्रुत को कह रहे हैं। प्रदेयम यम अर्थिभ्यः, और ये किसके लिए कर रहे हैं, सभी परंपरा क्यों चल रही है, तो ये प्रजाहित के लिए चल रहा है। मतलब आयुर्वेद जो उत्पन्न हुआ इसकी परंपरा है, ये प्रजा के हित काम में आ, ऐसा उसका वर्णन किया है। फिर आगे कहते हैं काशीराज दिवोदास कहते हैं कि भवंती भवति चात्र अहमि धन्वंतरी आदिदेवो जरा रुजा मृत्युहरो अमराणम। शल्याङ्गम अंगैः अपरैः उपेतम प्राप्तोस्मि गाम भूय इह उपदेष्टुम। वो कहते हैं कि मैं ही धन्वंतरी हूँ जो आदि देव है। मतलब देवों का प्रथम देव है। देवो तो देवताओं में प्रथमता समुद्र मंथनों में जिसकी उत्पत्ति हुई, जो आदि मतलब प्रथमता उत्पन्न हुआ, जो मैं उसका तीसरा अवतार हूँ। जो जरा रुजा मृत्यु का नश नाश करता है, अमराणाम अपि, जिन्होंने जो अमर थे मतलब जो देव थे, उनमें जरा रुजा और मृत्यु का नाश किया। शल्यांगम अंग ही अपर ही उपेतम, जो शल्य नाम का अंग है, जो और बाकी के भी जो अंग है अपर ही अंग ही इससे यो युक्त है, ऐसा जो अंग है, प्राप्त अस्मि, जो मुझे प्राप्त है, ताम गाम भूय इह उपदेष्टुम, उसको मैं यहाँ पे सुना रहा हूँ। आगे गाम शब्द का अर्थ है पृथ्वी, गो गो शब्द है, उसका उसकी विभक्ति है गाम। तो गो का अर्थ, एक अर्थ पृथ्वी भी है तो इस पृथ्वी तल पे इसका पुनः उपदेश हम कर रहे हैं। आगे कहते हैं, अस्मिन शास्त्रे पंचमहाभूत शरीरी समवायः पुरुषः इति उच्यते। इस शास्त्र में पुरुष की व्याख्या, क्योंकि अलग अलग शास्त्रों में पुरुष की व्याख्या अलग अलग हो सकती है। तो इस शास्त्र में मतलब आयुर्वेद शास्त्र में पंचमहाभूत और शरीरी शरीरी मतलब आत्मा, इनके समवाय समवाय का अर्थ नित्य संबंध, इनका जो कभी मतलब कभी ही संबंध नष्ट नहीं हो सकता इसका। ऐसे पंचमहाभूत और आत्मा के नित्य संबंध को पुरुष ऐसा कहते हैं। तस्मिन क्रिया सह अधिष्ठानम, इसी के लिए क्रिया करनी पड़ती है और वही क्रिया का अधिष्ठान है। कस्मात, क्यों क्यों ऐसा है? तो लोकस्य द्वैविध्यात, दो प्रकार के लोक है, इसलिए लोको ही द्विविधाः स्थावरो जांगमः च। लोक दो प्रकार के हैं कि स्थावर और जांगम। द्विविधात्मक एवं आग्नेय सौम्य, और उसमें भी आग्नेय और सौम्य ऐसे भी दो प्रकार है। तद भूयस्त्वात्, जिसका भूयत्व है उसके अनुसार आग्नेय और सौम्य ऐसा कहा है। पंचात्मक वा, या फिर वह पंचमहाभूतात्मक है जिससे भूयत्व होगा उसके उसको पा, उसको पार्थिव, आप्य, आग्नेय, वायव्य ऐसा नामकरण किया जाता है, व्यपदेशस्तु भूयसा से किया जाता है। तत्र चतुर्विधो, ऐसा जो द्विविध पंचात्मक जो लोक है मतलब सृष्टि है, इसमें चतुर्विधो भूतग्रामः, चार प्रकार के भूतग्राम है। भूत मतलब सूक्ष्म प्राणी या सभी प्राणी मात्र, ग्राम मतलब समूह, तो प्राणी मात्रों का जो समूह है वो चार प्रकार का है। पहला है संस्वेदज, जो स्वेद से निर्माण होते हैं, सूक्ष्म कृमि जंतु ऐसे। जरायुज, जो जरायु में मतलब गर्भ में निर्माण होते हैं। अंडज, जो अंडों से उत्पन्न होते हैं, और उद्भिज मतलब जमीन से जो उत्पन्न होते हैं।
तत्र पुरुषः प्रधानम, इसमें यहाँ पुरुष का अर्थ मानव है। टीकाकार ने कहा है कि अत्र पुरुषः इति मानवः। तो इन सभी भूत मात्रों में मानव जो है वो प्रधान है। तस्य उपकरणम अन्यत, इसलिए इसके उपकरण, चिकित्सा और बाकी के जो है वो साधन है। साधन हम बता रहे हैं, उपकरणम अन्यत, तस्मात् पुरुषः अधिष्ठानम, इसलिए पुरुष ये अधिष्ठान है हमारे शास्त्र का। आगे बताते हैं, तद दुख संयोगा व्याधया उच्चन्ते। अब जो चतुष्टय है, बीज चतुष्टय, इसमें चार प्रकार आते हैं, पुरुष, व्याधि, औषध और क्रियाकाल। तो ये चार प्रकार के बीज चतुष्टय है। प्रथमता पुरुष का वर्णन किया गया। अब दूसरा जो है व्याधि, उसका वर्णन कर रहे हैं कि व्याधि मतलब क्या? तो दुख संयोगा व्याधया। दुख दुख की व्याख्या की है डल्हण ने, दुखम इति काय वाक मानसी पीड़ा, शरीर में, मान, मन में और वाणी में पीड़ा निर्माण होना। और इसलिए वाग्भट में दिनचर्या अध्याय में सदवृत्त में दशधा पाप कर्मों का वर्णन किया है, जो कायिक, वाचिक और मानसिक पाप कर्म है। इससे पीड़ा निर्माण होती है, दुख निर्माण होता है। और व्याधि का अर्थ दिया है, विविधम दुखम आदधाती, ऐसे कायिक, वाचिक, मानसिक विविध प्रकार के दुख निर्माण होते हैं, इसलिए उसको व्याधि कहा जाता है। अब दुख का एक और अर्थ टीकाकार ने दिया है, वो कहते हैं दुर्दुष्टानी खानी स्रोतांसी दुखानी, जिसके स्रोतस दुष्ट है उसको दुखित कहा जाता है। ख मतलब स्रोतस, दुर्ख दुख, तो दुर ये उपसर्ग है, जिसके स्रोतस दुष्ट है वो दुख है। इसलिए ये भी एक अर्थ अलग है कि स्रोतस दुष्ट होने के लिए सभी हेतु लगेंगे, दोष दुष्ट होने लगेंगे, दोषों से स्रोतस दुष्ट होंगे और फिर स्थान संश्रय होकर व्याधि होगा, इसलिए उसको भी दुख कहा है। और दुख का एक और अर्थ व्याधि भी है। ये जो व्याधि है ये चतुर्विध प्रकार की है। आगंतव, शारीर, मानसाः, स्वाभाविकः। जो आगंतु है मतलब प्रथमतः आगंतु हेतु से उत्पन्न होती है, बाद में शरीर शरीर में विकृति निर्माण होती है, उसको आगंतु कहते हैं। शारीर प्रथम शरीर में निर्माण होते हैं, फिर बाधा होती है, ऐसे शारीर व्याधि। मानसः जो मन में विकृति होती है प्रथमतः, और स्वाभाविक तो स्वभावे न भवती, जो स्वभाव से होगा, निसर्गतः जो उत्पन्न होता है उसको स्वाभाविक कहते हैं। स्वभावो अत्र सहज धर्म, ऐसे टीका है, सहज धर्म को स्वभाव कहा गया है। आगे अब एक एक की व्याख्या करते हैं। तेषाम आगंतवः अभिघात निमित्तः, जो अभिघात के निमित्त होता है उसको आगंतु कहते हैं। और अभिघात में एक तो शस्त्रादि से अभिघात भी होगा और सूक्ष्म जंतुओं का भी अभिघात होता है, उससे भी होता है। मानस मानसों का भी अभिघात होता है, पर यहाँ पे मानस के अलग ही वर्णन किया है तो यहाँ पे मन का नहीं होगा। सूक्ष्म जंतु और शस्त्रादि इनका अभिघात से ये आगंतु व्याधि उत्पन्न होंगे।
शारीरः तु अन्नपान मूला, ये बहुत महत्व का सूत्र है। शारीर जो व्याधि है वो अन्नपान मूल है, मतलब अन्न और पान से उत्पन्न होते हैं। और वात पित्त कफ शोणित सन्निपात वैषम्य निमित्ता, वातज पित्त, वात पित्त कफ शोणित और सन्निपात इनके विकृति से उत्पन्न होने वाले ये व्याधि है। अब यहाँ पे शोणित का समावेश क्यों किया गया? कई लोग ऐसे कहते हैं कि सुश्रुत ने शोणित को चतुर्थ दोष कहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सुश्रुत ने दोषों को तीन ही माने हैं, वात पित्त श्लेष्मा। पर शल्यतंत्र होने से इसको रक्त का वर्णन महत्व का है। शल्यतंत्र के अधिकरण में रक्त महत्व का है, रक्त का विचार करना पड़ता है, इसलिए सब जगह पे दोषों के साथ शोणित का वर्णन आता है। सुश्रुत ने दोष तीन ही माने हैं, चार नहीं माने। आगे, आगे के अध्याय में वो संदर्भ आएगा। और सन्निपात के, सन्निपात मतलब सभी के विकृति से सन्निपात, संशय सन्निपात की व्याख्या भी आगे आएगी, तो मैं यहाँ पे उसका विवरण नहीं करूंगा, नहीं तो अध्याय खत्म नहीं होगा। तो इसके वैषम्य से उत्पन्न होता है। अब यहाँ पे दो टीका महत्व की है। डल्हण कहते हैं कि अन्नपान मूला इति सामर्थ्यात विषम अन्न हेतवः, मतलब जो प्राकृत अन्न है उससे शारीरिक व्याधि नहीं होंगे, जो विषम अन्नपान है, विकृत अन्नपान है, उससे ही शारीरिक व्याधि उत्पन्न होंगे। नहीं अन्न साम्यम व्याधि हेतु, अन्य साम्य होगा मतलब प्राकृत अन्न सेवन होगा तो उससे व्याधि का हेतु उत्पन्न नहीं होगा। ये एक टीका। और दूसरा वैषम्य की टीका उन्होंने की है कि वैषम्यम इति क्षयेण वृद्ध्यावा, दो प्रकार का वैषम्य है, एक तो वृद्धि से वैषम्य होगा या क्षय से वैषम्य होगा। यहाँ पे ये फिर से संदर्भ क्षय का फिर से आ गया। तो यहाँ पे भी बताया है, देखिए टीका में, मैडम टीका है ना आपके सामने?
रखा है मैंने, है इधर।
हाँ हाँ,
वैषम्यं विषमता तदेव निमित्तं येषां ते यथोक्ता।
तथोक्ता हाँ, तो उसके नीचे तथा तच्च वैषम्यम क्षयेण वृद्ध्यावा। और उसके आगे क्या भाई सूत्र टीका महत्व की है कि दोष प्रस्तावे दुष्ट शोणित ग्रहणे हेतुर्वक्तव्यात्, दोषों के साथ शोणित को क्यों लिया है? तो वो कहते हैं उच्यते एतद्धि शल्यतंत्रम, ये शल्यतंत्र है, शल्यतंत्रे च व्रणः प्रधानभूतम, शल्यतंत्र में व्रण ये प्रधान है, इसलिए व्रणेषु दुष्येषु मध्ये रक्तस्य प्राधान्यम, व्रणों में और दुष्यों में रक्त का प्राधान्य होने से यहाँ पे दोषों के साथ रक्त का भी वर्णन किया है। रक्त ये चौथा दोष नहीं है।
इसका महत्व है, इसके लिए उसका उल्लेख किया है। अब आगे, मानसास्तु क्रोध, शोक, भय, हर्ष, विषाद, ईर्षा, अभ्यसूया, दैन्य, मात्सर्य, काम, लोभ प्रभृतयः इच्छा द्वेष भेदैः भवन्ति। ये सभी मानस भाव है क्रोधादि, और ये इच्छा द्वेष ऐसे दो प्रकार के भेदों से होते हैं। कुछ मानस भाव इच्छा से है, कुछ मानस भाव द्वेष से है। इनके भेद से, इनसे जो उत्पन्न होते हैं, उनको मानस व्याधि कहते हैं। अब एक एक की व्याख्या इन्होंने की है टीका में। क्रोधः इति पर अभिद्रोह लक्षण, दूसरों के प्रति अभिद्रोह होना, दूसरों का विनाश हो, दूसरों का या दूसरों के प्रति कुछ द्रोह निर्माण होना, इसको क्रोध कहते हैं। शोकः पुत्रादि वियोगे चित्तोद्वेगः, शोक मतलब चित्त का उद्वेग होना, इसके कई हेतु होते हैं। चित्त में उद्वेग होना, इसको शोक कहते हैं। शुचि, शुच शुच धातु से निर्माण होता है ये शोक। भयम परस्मात् त्रासः, दूसरे किसी कारण से त्रसित होना, इसको भय कहते हैं। हर्षः इति उत्सेकः, उत्सेक मतलब आनंद निर्माण होना, उसको हर्ष कहते हैं। निर्निमित्तस्य, निर्निमित्तम अन्यस्य दोष उत्पादनेन आत्मनः प्रीतिजन, मतलब हर्ष के लिए किसी बाहर की घटना की जरूरत नहीं होती। आत्मजनन आनंद जो होता है, मतलब स्वयं अंतर्भूत जो आनंद है, उसको हर्ष कहते हैं। असिद्धि भयात विविधेषु कर्मसु सादाह अप्रवृत्ति विषादः, मतलब कोई भी प्रकार का भय नहीं है वगैरह, कुछ भी हेतु नहीं है, फिर भी मानसिक अवसाद की प्रवृत्ति उत्पन्न होना, इसको विषाद कहते हैं, मतलब ये डिप्रेशन का वर्णन है। ईर्षा इति परसंपत्तौ असहिष्णु, दूसरों को कुछ मिलेगा, दूसरों को संपत्ति मिली है, दूसरों को कुछ प्राप्त हुआ है, तो वो सहन नहीं होना, असहिष्णुता, इसको ईर्षा कहते हैं। छिद्रान्वेषितया परगुणेषु दोष आरोपणम असूया, मतलब दूसरों के जो गुण है उसमें कुछ छिद्र, मतलब कुछ विकृति देख के फिर उसके ऊपर दोषों का आरोपण करना, इसको असूया कहते हैं। दैन्यम क्लिष्ट चित्तता, दैन्य मतलब चित्त में क्लेश निर्माण होना, चित्त में विविध प्रकार की विकृति निर्माण होना, इसको दैन्य कहते हैं। मात्सर्यम परगुणेषु अ, परगुणेषु अमाध्यस्त्वम क्रौर्यम वा, तो दूसरों के गुण में सहन नहीं होना दूसरों के गुणों को, और उसके प्रति फिर क्रूरता उत्पन्न होना, इसको मात्सर्य कहते हैं। काम इंद्रियार्थेषु अभिकांक्षा, सभी एकादश इंद्रियाओं के जो विषय है उनकी इच्छा होना, इसको काम कहते हैं। आज के क, आज कल आज के जमाने में काम शब्द ये सिर्फ उपस्थ इंद्रियों तक ही लिमिट हो गया है, तो ऐसा नहीं है। सभी इंद्रियों की विषय की इच्छा होना, मतलब कोई अच्छा खाने की इच्छा होना, का अच्छी नींद की इच्छा होना, अच्छे आ, क्या कहते हैं ठंडे वारा या ठंडा को या गर्म वारा, गर्म स्पर्श की इच्छा होना, अच्छा शब्द श्रवण करने की, ये सभी काम है। सभी इंद्रियों की इच्छा हो, विषय की इच्छा होना ये काम है। लोभः परस्व ग्रहण अभिलाषा, दूसरों के पास जो है वो अपने पास होने की अभिलाषा होना, इसको लोभ कहते हैं। ये सभी मानस व्याधि के हेतु है। ये टीका बहुत महत्व की है। अब आगे, स्वाभाविक हेतु क्षुत पिपासा जरा मृत्यु निद्रा प्रभृतया। तो क्षुधा पिपासा जरा मृत्यु निद्रा ये सभी स्वाभाविक व्याधि है, ये स्वभाव से निसर्गतः उत्पन्न होती है। अब इसकी टीका में ऊपर से एक दो तीन चार पाँच छह सात आठवीं लाइन है, वो कहते हैं जरा अपि यदा अकाले भवति सा प्रतिकार्या। मतलब ये स्वाभाविक व्याधि उत्पन्न होते हैं और अपने आप नष्ट भी होते हैं या फिर उसको चिकित्सा करके करनी पड़ती है। तो आ, उसकी टीका दी है क्षुत इति भोक्तुम इच्छा, प्रथम ही पंक्ति में दिया है। क्षुधा मतलब खाने की इच्छा होना, पिपासा इति पातुम इच्छा पीने की इच्छा होना, जरा इति वार्धक्यम, मृत्यु शरीर इंद्रिय आत्म मनसाम वियोगः। तो आयु की व्याख्या शरीर इंद्रिय सत्व आत्मा का संयोग है और मृत्यु इसका वियोग होना ये मृत्यु है। निद्रा मेध्या नाड़ी मन संयोगात देह इंद्रियाणाम सुख भोगा। जो मेध्या नाड़ी है, जो मनों के साथ संयोग होता है और फिर देह इंद्रिय इनका सुख योग, सुख भोग, उसको सुख प्राप्त होता है, इसको निद्रा कहते हैं। तो इसमें से वो कहते हैं प्रकृति घृणात इति कुछ और भी प्रकृति रोग होते हैं, वो कुछ स्वाभाविक होते हैं और कभी-कभी दोषज भी होते हैं। कदाचित स्वाभाविक कदाचित दोषजः। तो इसमें कुछ का प्रतिकार भी करना पड़ता है, कभी-कभी प्रतिकार नहीं करना पड़ता। अब आगे ते एते मन शरीर अधिष्ठाना, ये सभी जो व्याधि है ये मन और शरीर इन दो अधिष्ठान में उत्पन्न होते हैं। तेषाम संशोधन, अब जो चौथा चतुष्टय है, मतलब तीसरा चतुष्टय में जो है उसका नाम है औषध, उसका वर्णन शुरू हो रहा है। तेषाम इन सभी व्याधियों का संशोधन संशमन आहार आचार सम्यक प्रयुक्ता निग्रह हेतवः। तो शोधन, शमन, आहार और आचार, इनका सम्यक प्रयुक्त, सम्यक प्रयुक्त का अर्थ जो योग्य है वहां पे उसका उपचार करना, इसको ये उसका निग्रह हेतु है, मतलब व्याधि नष्ट करने के लिए निग्रह नष्ट करने के हेतु है। आगे कहते हैं प्राणिनाम पुनः मूलम आहारो बलवर्ण ओजसाम च। तो प्राणियों का मूल और बलवर्ण ओज का मूल ये आहार है।
स षट्सु रसेषु आयत्तः। ये आहार छह रसों को अधीन है मतलब छह षड रसात्मक आहार होता है। रसः पुनः द्रव्याश्रया, ये षड रस जो है वो द्रव्यों के अधीन है। मतलब मधुर रस अकेला कुछ काम नहीं करेगा, वो द्रव्य के आश्रय से, द्रव्य के साधन से वो कार्य करेगा। द्रव्याणि पुनः औषधया, और द्रव्य कौन है तो औषधि है। तो औषधि दो प्रकार की है, ताहा द्विविधाः स्थावरः जंगमाश्च, स्थावर औषधि और जंगम औषधि। तासाम स्थावरः चतुर्विधाः, उसमें स्थावर औषधि चार प्रकार की है, वनस्पतयोः वृक्षः विरुद्ध औषधया, मतलब वनस्पति, वृक्ष, विरुद्ध और औषधि। तासु, अब इनके लक्षण बता रहे हैं। अपुष्पा फलवंतः वनस्पत है, जिसमें पुष्प दिखाई नहीं देते, डायरेक्ट फल दिखाई देते हैं, ऐसे उसको वनस्पति कहते हैं। पुष्प फलवंतः वृक्षः, जिसमें फूल और फल दोनों दिखाई देते हैं, उसको वृक्ष कहते हैं। प्रतानवती स्तंभिनिश्च विरुद्धा, मतलब लता, लता वेली सभी जो प्रतानवती है, दूर तक जिसके प्रतान संचार करते हैं, और स्तंभिनी मतलब जिसका गुल्म क्षुप जैसा लगता है। स्तंभिनी का अर्थ है गुल्म, मतलब वर्तुल वर्तुलाकार जो उसका रचना होती है, और एक में के दूसरों के एक मतलब क्लिष्ट रचना, जैसे करमर्द की रचना है वैसे उसको गुल्म कहते हैं, या फिर हमारा गुलाब का जो गुल्म होता है उसके प्रकार उसको विरुद्ध कहते हैं। और फलपाक निष्ठा औषधया, अब निष्ठा का अर्थ यहाँ पे नाश है, निष्ठा का एक और अर्थ है वो है यहाँ पे नाश। तो फलपाक मतलब धान्य निर्माण होने के बाद वो जो वनस्पति है, जो स्थावर है, वो नष्ट हो जाती है, उसको औषधि कहते हैं, सभी धान्य। जंगमा खलु अपि चतुर्विधा, जंगम भी चार प्रकार के हैं, जरायुज, अंडज, स्वेदज, उद्भिज, ये चार प्रकार है। तत्र पशु, मनुष्य, व्यालादयो जरायुज, ये सभी जरायुज है, मतलब गर्भ में निर्माण होते हैं। खग, सर्प, सरीसृप प्रभृतयो अंडजः, तो पक्षी, सर्प, सरीसृप ये अंडज है, इनको द्विज भी कहते हैं, क्योंकि इनका दोन बार, दोन जन, दोन बार जन्म होता है। एक तो ये माता के उदर से अंड बाहर आता है, ये एक जन्म, और ये अंड अंड के अंदर से बाहर आते हैं दूसरा जन्म, इसके लिए उनको द्विज कहते हैं। कृमि कीट पिपीलिका प्रभृतया स्वेदजः, सूक्ष्म कीट, कृमि, पिपीलिका इनको स्वेदज कहते हैं। और इंद्र गोप मंडूक प्रभृतया उद्भिज्जा, जो जमीन फाड़ के आते हैं या जमीन से आते हैं, इंद्र गोप मंडूक आदि, इनको उद्भिज्ज कहते हैं। फिर आगे, तत्र स्थावरेभ्यः त्वक पत्र पुष्प फल मूल कंद निर्यास स्वरसादयः प्रयोजनवन्तः। तो स्थावरेभ्यः, स्थावर वनस्पतियों में से त्वक पुष्प पत्र फूल आदि इनका हम उपचार प्रयोजन करते हैं। और जंगमेभ्यः चर्म नख रोम रुधिरादया। तो जंगम जो है उसमें चर्म नख रोम रुधिर आदि का उपयोग होता है। मैं मुझे यहाँ पे बताने के लिए बहुत मतलब आनंद लगता है कि मेरा जो एमडी का थीसिस था, मैं संहिता में एमडी हूँ, तो संहिता का मेरा जो थीसिस था वो था जांगम द्रव्यों का डेटाबेस बनाना। तो आ, मुझे लगा था कि ज़्यादा तो नहीं मिलेंगे प्रथमता, इसलिए मैंने बृहत्त्रयी और लघुत्रयी ऐसे छह ग्रंथ लिए। और इतना वो काम बढ़ा कि आ, मैंने एक्सेल शीट तैयार की की है उसमें, तो कम से कम 1675 मतलब 1675 इतने जांगम द्रव्य है हमारे छह ग्रंथ में, और करीब करीब 25,715 इतने संदर्भ हैं छह ग्रंथ में। और it was it is a huge database. और फिर जिस जब उसको मुझे थीसिस में कन्वर्जन करना पड़ा तो वो 1600 पेजेस का थीसिस तैयार हुआ। और वो एक्सेप्ट नहीं कर रही थी यूनिवर्सिटी, क्योंकि विद्यापीठ का नियम है कि सिर्फ 200 पेज का ही थीसिस चाहिए, और मेरे तो 1600 पेजेस हुए, तो वो ले नहीं रहे थे। तो फिर हमने 200 पेज प्रिंट करके दिए और 1400 पेजेस सीडी में सीडी अटैच करके दी उनको। तो कभी जब हम मिलेंगे मैम, मैं आपको ज़रूर वो मेरा डेटाबेस दिखाऊंगा। तो मुझे एक्चुअली वो पब्लिश करना है, अभी देखते हैं कैसा कहाँ पब्लिश या फिर उसका डेटाबेस कुछ बना सके, ऐसा विचार है मन में, देखता हूँ कैसे हो सकता है। तो ये जंगम द्रव्य बहुत विस्तार से ग्रंथ में है, सभी ग्रंथों में उपयोग है। आगे अब इसी के अनुषंग से पार्थिव का वर्णन कर रहे हैं। पार्थिवः सुवर्ण रजत मणि मुक्ता मनःशिला मृत कपालादयः। तो इन सभी का उपयोग करना ये पार्थिव औषधि है। कालकृतः, अब ये कालकृत भी चिकित्सा है। कालकृतः प्रवात निवात आतप छाया ज्योत्स्ना तम शीत उष्ण वर्षा अहोरात्र पक्ष मास, पक्ष मास ऋतु अयनादयः संवत्सर विशेषः। मतलब ये सभी चिकित्सा उपयोग में आती है। तो कालकृत जो प्रवात निवात आतप छाया ज्योत्स्ना तम शीत उष्ण वर्षा इन सभी के उपयोग करना पड़ता है। इसको कालकृत ये संवत्सर विशेष होता है। अब संवत्सर का अर्थ एक संदर्भ ऐसा है कि पांच वर्षों को मिलके एक संवत्सर कहते हैं, ऐसा भी अर्थ है। और पर प्राय व्यवहार में हम एक वर्ष को एक संवत्सर कहते हैं। आगे और ये जो छाया ज्योत्सना जो है, इनके गुण अष्टांग संग्रह ने वर्णन किए हैं। आगे, त ए, ते एते स्वभावतः एव दोषाणाम संचय प्रकोप प्रशम प्रतिकार हेतवः प्रयोजनवंताश्च। ये जो सभी औषधि है, ये स्वभावतः और दोषों के संचय प्रकोप प्रशम के प्रशम में अप्रतिकार हेतवः प्रयोजनवंता, जो अप्रतिकार हेतु ऐसे जो चय प्रकोप प्रशम है, उसमें हम इसका उपयोग कर सकते हैं। भवन्ति च अत्र श्लोकाः शारीराणां विकाराणाम एष वर्गा चतुर्विधः प्रकोपे प्रशमे चैव हेतुरुक्ता चिकित्सतः। तो ये शारीर जो विकार है, मतलब शरीर संभव जो विकार है, उसमें ये चार प्रकार के, मतलब स्थावर जंगम पार्थिव और कालकृत ऐसे जो वर्ग है, इनका प्रकोप और प्रशम में इसका हेतु चिकित्सक को करना चाहिए। अब ये यहाँ पे चरक का एक सूत्र में जरूर उद्धृत करना चाहूंगा। ये जो कह रहे हैं कि प्रकोप में भी यही कारणीभूत है और प्रशम में भी यही कारणीभूत है। तो चरक 25वें अध्याय में कहते हैं कि यज्ञ पुरुषीय नाम का अध्याय है, वो कहते हैं यज्ञा पुरुषः तज्जा व्याधयाः, मतलब जिसमें से पुरुष की जिन हेतुओं से पुरुष की निर्मित होती है उन्हीं हेतुओं से व्याधि की भी निर्मित होती है। मतलब जो द्रव्य पुरुष निर्माण करने वाले हैं वही द्रव्य व्याधि भी निर्माण करते हैं। तो यही चरक सुश्रुत यहाँ पे बताते हैं कि प्रकोप और प्रशम करने के लिए यही चार जो है वो आवश्यक है। अब आगे कहते हैं आगंतवः तु ये रोगा द्विधा ते, ते द्विधा निपतन्ति। जो आगंतु रोग है वो दो प्रकार से उत्पन्न होते हैं। मनसी अन्ये शरीरे अन्ये तेषां तु द्विविधा क्रिया। कुछ आगंतु मनस में उत्पन्न होते हैं, कुछ आगंतु शरीर में उत्पन्न होते हैं। उसकी चिकित्सा भी दो प्रकार की है। शरीर पतितानाम तु शारीरवद उपक्रमः, जो शरीर में निर्माण होते हैं उसकी शरीर के अनुसार चिकित्सा करनी पड़ती है, दोषों के अनुसार चिकित्सा करनी पड़ती है। मानसानाम तु शब्दादि ही इष्टो वर्गः सुखावह, और जो मानस है उसमें शब्द स्पर्श रूप रस गंध आदि जो विषय है इनके इष्ट वर्ग, इनका इष्ट सेवन करना, सुखावह सेवन करना, ये उसकी चिकित्सा है। अब आगे कहते हैं एवं एतत् पुरुषः व्याधि औषधम क्रियाकाल इति चतुष्टयम समासेन व्याख्यातम। इस प्रकार से अभी तक चार प्रकार चतुष्टय जो है इनका संक्षेपता वर्णन किया, पुरुष, व्याधि, औषध और क्रियाकाल। तत्र पुरुष गण, पुरुष से क्या क्या समझ में आता है, तो तत्संभव द्रव्य समूह, उसको निर्माण करने वाले द्रव्यों का समूह, भूतादि जिसको भूतादि कहते हैं, पंचमभूतादि, तद अंग प्रत्यंग विकल्पाश्च, उसके अंग प्रत्यंग और भेद इसका वर्णन, त्वचा मांस अस्थि सिरा स्नायु प्रभृति ऐसे जो अंग प्रत्यंग है इनका समावेश उसमें होता है।
व्याधि ग्रहण से क्या होता है? तो वात पित्त कफ शोणित सन्निपात वैषम्य निमित्त सर्व एव व्याधया, इन सभी प्रकार के व्याधियों का ग्रहण उसमें होता है। औषध ग्रहणात् द्रव्य रस गुण वीर्य विपाकानाम आदेशा, द्रव्य गुण रस वीर्य विपाक आदि का समावेश होता है। क्रिया ग्रहणात् स्नेहादीनि छेद्यानि च कर्माणि व्याख्यातानि, जो स्नेहादि है और या मतलब स्नेहादि चिकित्सा जो शारीर है और छेद्यादि जो व्रण कर्म की चिकित्सा है, वो सभी क्रिया ग्रहण में आता है। काल ग्रहणात् सर्व क्रिया कालानाम आदेशा, सभी चिकित्सा का जो काल है उसका आदेश उसमें होता है। अब आगे का सूत्र महत्व का है। भवती चात्र बीजम चिकित्सितस्य एतत् समासेन प्रकीर्तितम, इसको चिकित्सा के चतुष्टय बीज कहा है, जो यहाँ समासतः वर्णन किया है, संक्षेप में वर्णन किया है, वही सविंशम अध्याय शतम अस्य व्याख्या भविष्यति, इसी का विस्तार आगे के 120 अध्याय में होने वाला है। तच्च सविंशम अध्याय शतम पंचषु स्थानेषु, ये जो 120 अध्याय है ये पांच स्थानों में विभाजित करके वर्णन किए हैं। तत्र सूत्र निदान शारीर चिकित्सित कल्पेषु अर्थवशात, तो सूत्र निदान शारीर चिकित्सा कल्प इन पांच स्थानों में 120 अध्याय है। और अर्थवशात मतलब आगे कुछ विषयों का वर्णन करने के लिए संविभज्य उत्तरे तंत्रे शेषानार्थान वक्ष्यामः, बाकी के विषयों का उत्तर तंत्र में उसका वर्णन किया गया है। भवती चात्र स्वयंभुवा प्रोक्तम इदम सनातनम पठेद ही यहाँ काशीपति प्रकाशितम, ये जो सनातन मतलब अत्यंत प्राचीन ऐसा स्वयंभू से निर्मित और काशीपति ने प्रकाशित किया ऐसा जो शास्त्र है उसको जो पठन करता है सहा पुण्यकर्मा भुवि नृपैः पूजितः, उसको इस।